नमस्कार, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। आइए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। अडानी पर सुप्रीम फैसला, हिंडनबर्ग के साथ मिलकर साजिश रचने पर rahulgandhi पर कार्रवाई, अमेरिका में एफआईआर दर्ज। निश्चित रूप से मीडिया जो कहता है या जो भंडाफोड़ करता है वो ब्रह्मवाक्य नहीं होते जिन्हें हर हाल में स्वीकार कर लिया जाए, लेकिन उससे जो संदेह पैदा होता है उससे संबंधित प्रकरण की निष्पक्ष और प्रभावी जांच के सूत्र अवश्य मिलते हैं। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़ें, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए हो तो आप हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए गए नंबरों पर भेज सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। चलिए शुरू करते हैं। अडानी समूह से संबंधित हिंडनबर्ग और मीडिया कर्मियों के समूह organised crime and corruption reporting project यानी ओसीसीआरपी की रिपोर्टों के बारे में प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि रिपोर्ट ब्रह्मवाक्य नहीं है, न ही किसी विदेशी वित्तीय अखबार में छपी रिपोर्ट ऐसा सच है, जिससे भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी को अनिवार्य रूप से स्वीकार कर लेनी चाहिए। इस वर्ष जनवरी में अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग ने अडानी ग्रुप पर आरोप लगाया था कि विदेश में बनाई गई फर्जी कंपनियों के जरिए उसने भारतीय शेयर बाजार में अपनी कंपनियों के मूल्य बढ़ाए। इसके बाद कई विदेशी अखबारों और फिर ओसीसीआरपी ने भी इस आरोप के समर्थन रिपोर्ट दी। अब उन्हीं रिपोर्टों के बारे में प्रधान न्यायाधीश ने उपरोक्त टिप्पणी की है। अभी इस मामले में कोर्ट का फैसला नहीं आया है, इसलिए इस बारे में कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। बेहतर नजरिए न्यायालय के निर्णय का इंतजार करना होगा। बहरहाल कोर्ट की टिप्पणियों पर जरूर बहस की जा सकती है, इसलिए कि ऐसी टिप्पणियां भविष्य के लिए नजीर बन जाती हैं। मुद्दा यह है कि समाज में मीडिया की क्या भूमिका होनी जानी चाहिए। निश्चित रूप से मीडिया जो कहता है या जो भंडाफोड़ करता है वो ब्रह्मवाक्य नहीं होते जिन्हें हर हाल में स्वीकार कर लिया जाए, लेकिन उससे जो संदेश पैदा होता है उसकी निष्पक्ष और प्रभावी जांच के सूत्र अवश्य मिलते हैं। दुनिया भर के लोकतांत्रिक देशों में ऐसी जांचों से बड़ी-बड़ी गड़बड़ियां पकड़ी गई हैं, इसलिए ऐसी टिप्पणियां विवादास्पद हैं जो मीडिया रिपोर्टों के प्रति अपमान भाव को बढ़ा सकती हैं। ऐसे मामलों में बेहतर नजरिया यह होगा कि हर ऐसी रिपोर्ट को विश्वसनीय जांच के लिए एक प्रथम दृष्टया साक्ष्य के रूप में लिया जाए। यही लोकतंत्र का तकाजा है। जहां तक हिंडनबर्ग की बात है तो अपने भंडाफोड़ के साथ उसने अडानी ग्रुप को चुनौती दी थी कि वह उसके खिलाफ अमेरिका में मुकदमा करे। अगर ऐसा होता तो हिंडनबर्ग की जवाबदेही बेहतर ढंग से तय हो सकती थी। अगर उसने शरारतपूर्ण रिपोर्ट दी है तो उसे उसकी सजा भी मिल पाती, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। चलिए बढ़ते हैं कांग्रेस के काले कारनामों की तरफ। कांग्रेस भारत को संविधान के माध्यम से मुस्लिम राष्ट्र बना चुकी थी, बस घोषणा नहीं कर पाई। अनुच्छेद 25, 28, 30 यानी 1950, एचआरसीई अधिनियम 1991, एचसीबी एमपीएल उन्नीस सौ छप्पन, धर्मनिरपेक्षता उन्नीस सौ पचहत्तर, अल्पसंख्यक अधिनियम उन्नीस सौ बावन, पीओडब्ल्यू अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे, राम सेतु शपथ पत्र दो हज़ार सात, केसर दो हज़ार नौ। उन्होंने अनुच्छेद 25 द्वारा धर्मांतरण को वैध बताया। उन्होंने अनुच्छेद 28 के माध्यम से हिंदुओं से धार्मिक शिक्षा छीन ली, लेकिन अनुच्छेद 30 के माध्यम से मुस्लिमों और ईसाइयों को धार्मिक शिक्षा की अनुमति दी। उन्होंने एचआरसीई अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे लागू करके सभी मंदिरों और मंदिरों का पैसा हिंदुओं से छीन लिया। उन्होंने हिंदू कोड बिल के तहत तलाक कानून, दहेज कानून द्वारा हिंदू परिवारों को नष्ट कर दिया, लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ को नहीं छुआ। उन्हें बहुविवाह की अनुमति दी ताकि वे अपनी जनसंख्या बढ़ाते रहें। उन्नीस सौ चौवन में विशेष विवाह अधिनियम लाया गया ताकि मुस्लिम लड़के आसानी से हिंदू लड़कियों से शादी कर सकें। उन्नीस सौ पचहत्तर में उन्होंने आपातकाल लगाया, जबरदस्ती धर्मनिरपेक्षता शब्द संविधान में जोड़ा और जबरदस्ती भारत को धर्मनिरपेक्ष बना दिया। कांग्रेस यही नहीं रुकी, उन्नीस सौ इक्यानवे में वे अल्पसंख्यक आयोग कानून लेकर आए और घोषणा की एमएसएलएम को अल्पसंख्यक माना जाता है। हालांकि धर्मनिरपेक्ष देश में बहुसंख्यक अल्पसंख्यक नहीं हो सकते। उन्होंने छात्रवृत्ति, सरकारी जैसे विशेष अधिकार दिए। अल्पसंख्यक अधिनियम के तहत उन्हें लाभ मिले। उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने हिंदुओं को उनके मंदिर कानूनी तरीके से वापस लेने से रोक दिया और पूजा स्थल अधिनियम द्वारा चालीस हजार मंदिर हिंदुओं से छीन लिए। कांग्रेस यही नहीं रुकी। उन्नीस सौ पचानवे में उन्होंने मुसलमानों को किसी भी जमीन पर दावा करने वक्फ अधिनियम के जरिए किसी भी हिंदू की जमीन छीनने का अधिकार दे दिया और मुसलमानों को भारत का दूसरा सबसे बड़ा जमीन मालिक बना दिया। दो हज़ार सात में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में राम सेतु हलफनामे में श्री राम के अस्तित्व को अस्वीकार कर दिया और हिंदू विरोधी धर्म युद्ध में चरम बिंदु दो हज़ार नौ में था, जब कांग्रेस ने भगवा चरमपंथ शब्द गढ़कर हिंदू धर्म को चरमपंथी धर्म घोषित किया। और मजे की बात यह है कि इसी कांग्रेस ने अपने एक सौ छत्तीस साल के इतिहास में कभी बुरके में तीन तलाक में कोई अतिवाद नहीं पाया। कांग्रेस धीरे धीरे बड़ी चतुराई से हिंदुओं को नंगा करती रही। वे एक एक करके हिंदू अधिकारों को छीनते रहे और अब हिंदू पूरी तरह से हर चीज से वंचित हो गए हैं। और मजेदार बात यह है कि उन्हें इसके बारे में पता भी नहीं है। उनके पास अपने मंदिर नहीं है, उनके पास अपनी धार्मिक शिक्षा नहीं है, उनकी जमीनें उनकी स्थायी संपत्ति नहीं है और वे प्रश्न भी नहीं पूछते क्यों मस्जिद और चर्च स्वतंत्र है लेकिन मंदिर सरकार के अधीन है। नियंत्रण सरकार क्यों है? वित्त पोषित मदरसे, कॉन्वेंट स्कूल लेकिन सरकारी नहीं।
वित्त पोषित गुरुकुल, उनका वक्फ अधिनियम तो हिंदू भूमि अधिनियम क्यों नहीं है? उनका मुसल क्यों है? मुस्लिम पर्सनल बोर्ड लेकिन हिंदू पर्सनल बोर्ड नहीं। यदि भारत धर्मनिरपेक्ष देश है तो यहाँ बहुसंख्यक अल्पसंख्यक क्यों है? स्कूलों में रामायण और महाभारत क्यों नहीं पढ़ाई जाती? औरंगजेब ने हिंदू धर्म को नष्ट करने के लिए तलवार का इस्तेमाल किया। कांग्रेस ने हिंदू धर्म को नष्ट करने के लिए संविधान अधिनियमों विधेयकों का इस्तेमाल किया और जहां तलवार विफल रही वहां संविधान ने यह काम किया। और फिर मीडिया है, अगर कोई ये सवाल पूछने की कोशिश करता है तो उसे सांप्रदायिक भगवा और भक्त घोषित कर दिया जाता है। यदि कोई राजनेता इन गलतियों को सुधारने का प्रयास करता है तो उन्हें बुलाया जाता है क्योंकि वे लोकतंत्र को कमजोर कर रहे हैं। याद रखें, शक्तिशाली रोमन धर्म के पतन में केवल 80 वर्ष लगे। प्रत्येक हिंदू को रोमन सभ्यता के पतन के बारे में अवश्य पढ़ना चाहिए। हिंदुओं ने 1950 से nehru और उनके परिवार को चुना और भारी कीमत चुकाई है और अधिकांश वर्षों तक कांग्रेस सरकारों ने उन्हें नुकसान उठाना पड़ा है। क्यों हमें इस एक पार्टी की जरूरत है जिसने हिंदुओं को इतना नुकसान पहुंचाया है? दोष केवल कांग्रेस पर नहीं होना चाहिए, वे क्षत्रिय दल भी दोषी हैं जो राजनीतिक कारणों से समय-समय पर कांग्रेस के साथ गठबंधन करते रहे और मूक दर्शक बने रहे। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के नमस्कार और देखते रहिए ONLY NEWS NATION।